Hello everyone, welcome back to our YouTube channel trading with jarit. कैसे हो आप सब लोग? आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको हमारे quotex autobot के साथ लाइव ट्रेडिंग करके दिखाने वाला हूँ। काफ़ी अमेजिंग ये वीडियो रहने वाला है। और autobot को स्टार्ट करने के लिए हमें तीन चीज़ों को एंटर करने की ज़रूरत होती है, जिनको मैं फटाफट से भी एंटर कर रहा हूँ। तो मेरा आज का टारगेट रहने वाला है सेवन हंड्रेड यू एस डी का, स्टॉप लॉस रहने वाला है थ्री हंड्रेड यू एस डी और ट्रेड अमाउंट रहने वाला है फिफ्टी यू एस डी। तो इन तीनों सेटिंग्स को करने के बाद हम सिंपली यहाँ पर अप्लाई को क्लिक करेंगे, जिससे कि सारी सेटिंग्स जो है autobot के अंदर सेव हो जाएंगी एंड autobot इन्हीं सेटिंग्स के हिसाब से यहाँ पर ट्रेड्स लेगा। तो autobot ने शुरू की दो ट्रेड्स इनिशिएट ऑलरेडी कर दी हैं, यूरो जेपीवाई पे और यूरो जीपी पे, और इन दोनों ही पेयर्स का चार्ट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। साथ में मैंने आपको quotex autobot की स्क्रीन भी दिखाई है, जिससे कि आप दोनों चीज़ों को साथ में देख पाओ और आपको क्लैरिटी मिले। सो यूरो जेपीवाई के अंदर autobot ने ली है डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड और एक काफ़ी अमेजिंग हमें यहाँ पर कैंडल देखने को मिल रही है। तो आप लोग देख सकते हो ये कैंडल स्टिक कितनी स्ट्रॉन्ग बनी है। लास्ट दो ग्रीन कैंडल को मिलाकर भी उनसे भी बड़ी ये एक अकेली रेड कैंडल बनी है और शुरू के दोनों ट्रेड्स के अंदर हमने प्रॉफिट बना लिया है। सो, हमने स्टार्ट करा है अराउंड six thousand and fifty U S D के साथ, जो कि अभी हमारा इंक्रीज़ होकर हो चुका है six thousand one hundred and fifteen U S D. और हंड्रेड यू एस डी की अभी हमें यहाँ पर दो एक्टिव ट्रेड्स देखने को मिल रही हैं, यूरो जेपीवाई पे एंड यूरो जीपी पे। सो यूरो जीपी पे तो ट्रेड लगी है अपवर्ड डायरेक्शन की। Let's see इसका क्या रिजल्ट रहने वाला है। और यूरो जेपीवाई के अंदर हमने प्रॉफिट बना लिया है, बट यूरो जीपी वाली ट्रेड हमारी लॉस हुई है। तो अब तक autobot ने चार ट्रेड्स लिए हैं जिनका अब तक का रिजल्ट रहा है three wins and one loss. देखते हैं आने वाले समय में autobot का क्या रिजल्ट रहता है, कौन से पेयर पे वो ट्रेड लेता है। एंड फिलहाल यूरो जीपी पे autobot ने ली है एक अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड। सो ट्रेड अमाउंट आपका कांस्टेंट रहता है, जो कि आप autobot को स्टार्ट करने से पहले डालते हो। आप उसको चाहो तो बीच में चेंज कर भी सकते हो, बट मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि जब भी आप autobot को स्टार्ट करो तो उससे पहले अपना एक फिक्स टारगेट स्टॉप लॉस और ट्रेड अमाउंट डाल लो, जो कि आप थ्रू आउट द सेशन ही चलाना चाहो। नेक्स्ट टाइम जो आप autobot को रन करो तो उससे पहले आप सेटिंग्स को मॉडिफाई यहाँ पर कर सकते हो, तो वो आपके लिए ज़्यादा आसान रहेगा और आपको बार बार बीच में यहाँ पर मैनुअल इंटरप्शन की ज़रूरत नहीं होगी। सो, अब तक autobot ने पांच ट्रेड्स ली हैं, जिनमें से चार विन्स गई हैं, सिर्फ एक में हमें लॉस देखने को मिला है। देखते हैं आने वाले समय में autobot की कौन सी ट्रेड्स में यहाँ पर हमें कितना प्रॉफिट देखने को मिलता है। सो यूरो जेपीवाई एंड यूरो जीपी इन दोनों पेयर्स पे अब autobot ने ट्रेड ली है और ये दोनों ही ट्रेड्स में हमने ऑलरेडी यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया है। I think quotex को यहाँ पर कुछ सेकंड्स का समय लग रहा है ट्रेड को रिजल्ट अपडेट करने के लिए। एंड ये सब quotex ने यहाँ पर ट्रेड का रिजल्ट अपडेट कर दिया। सो हमने दो और ट्रेड्स के अंदर यहाँ पर प्रॉफिट बना लिया है। तो टोटल अब तक autobot ने सात ट्रेड्स ली हैं, सात में से छः ट्रेड्स के अंदर हम प्रॉफिट बुक कर चुके हैं एंड सिर्फ एक ट्रेड के अंदर हमको यहाँ पर लॉस देखने को मिला है। हमारा बैलेंस सिक्स थाउजेंड से इंक्रीज़ होकर अब हो चुका है sixty two hundred and thirty nine U S D. और अब autobot ने यहाँ पर ट्रेड प्लेस करी है यूरो जे पी वाई के ऊपर। देखते हैं इस पर्टिकुलर ट्रेड का भी क्या रिजल्ट रहेगा। एक्चुअली दो ट्रेड्स प्लेस हुई हैं यूरो यू एस डी के अंदर भी एंड यूरो जे पी वाई पे भी। सो let's see क्या रिजल्ट रहता है इन दोनों ट्रेड्स का। साथ में मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हमारा autobot किन स्ट्रैटेजीज़ के हिसाब से काम करता है। सो बेसिकली हमारा autobot के अंदर मल्टीपल स्ट्रैटेजीज़ इनबिल्ट है जिनके हिसाब से वो ऑटोमेटिकली ट्रेड लेता रहता है एंड वो स्ट्रैटेजी कंटेन करती हैं कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजीज़ जैसे कि price action, trend following, trend reversal and candlestick psychology. तो इस सारी स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पर autobot खुद से ट्रेड लेता है, वो खुद से ही पता कर लेता है कि अब मार्केट के अंदर एक अच्छी बाइंग या फिर सेलिंग अपॉर्चुनिटी है एंड आपको खुद से मैनुअली यहाँ पर ट्रेड प्लेस करने की ज़रूरत नहीं होती। मार्केट को ऑटोमेटिकली autobot एनालाइज करता है एंड उसके हिसाब से ट्रेड्स प्लेस कर देता है। एंड जब भी यहाँ पर आपका daily target stop loss reach होता है तो वो ऑटो ट्रेडिंग अपने आप से ही बंद भी कर देता है। सो autobot को यूज़ करने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जिनके मेन तीन बेनिफिट्स हैं। पहला कि यहाँ पर आपका रिस्क मैनेज रहता है। autobot को स्टार्ट करने से पहले आप खुद का रिस्क डालते हो, आपकी रिस्क मैनेजमेंट सेटिंग्स को डालते हो तो आपको पता है कि आपका मैक्सिमम इतना प्रॉफिट हो सकता है, मैक्सिमम इतना लॉस हो सकता है एंड आपका पर ट्रेड अमाउंट कांस्टेंट रहेगा। सेकंड, यहाँ पर इमोशंस इन्वॉल्व नहीं होते। सो मैनुअल ट्रेडिंग के अंदर आपको खुद से ही अपनी इमोशंस को कंट्रोल करना होता है एंड कभी कभार आप आउट ऑफ इमोशन कुछ ऐसे ट्रेड्स भी ओपन कर लेते हो जिनको ओपन करने की ज़रूरत नहीं होती, जो कि अननेसेसरी ट्रेड्स होते हैं and end of the day आप उन्हीं चीज़ों की वजह से लॉस में रह जाते हो। बट ऑटो ट्रेडिंग के अंदर ऐसा नहीं है। यहाँ पर आपको पता है कि आपका डेली रिस्क क्या है एंड आपको यहाँ पर खुद से ट्रेड नहीं लेनी, तो इमोशंस का तो यहाँ पर सवाल ही नहीं पैदा होता। सो ये दोनों मेन यहाँ पर बेनिफिट्स हैं ऑटो ट्रेडिंग के। तीसरा, यहाँ पर आप quantity and quality of trades दोनों देखने को मिलती हैं। तो हमारा autobot एक घंटे के अंदर लगभग thirty to forty trades initiate करता है, जिनकी accuracy approximately eighty to ninety five percent होती है, वो भी विदाउट मार्टिंगेल। सो ये काफ़ी अमेजिंग फीचर है because आपको खुद से ट्रेड प्लेस नहीं करनी, ऑटोमेटिकली यहाँ पर सारी ट्रेड्स प्लेस होंगी, वो भी thirty to forty trades per hour. And जब आपका टारगेट या फिर स्टॉप लॉस रीच हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर ट्रेडिंग स्टॉप हो भी जाएगी। साथ में आपको बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक है मिनिमम पे आउट। तो अगर आप मिनिमम पे आउट का फीचर यूज़ करते हो तो autobot सिर्फ उन्हीं पेयर्स पर ट्रेड लेता है जिनका वो पर्टिकुलर पे आउट से ज़्यादा उस समय अवेलेबल रहता है। तो अगर आप 80% का मिनिमम पे आउट डालोगे तो autobot सिर्फ उन्हीं पेयर्स पर ट्रेड लेगा जिनका pay out at that point of time एट्टी परसेंट या फिर उससे ज़्यादा रहेगा। तो मान लेते हैं अभी यूरो ई का पे आउट एटी परसेंट चल रहा है एंड autobot यूरो ई पे ट्रेड ले रहा है, लेकिन अगर पाँच मिनट के बाद यूरो ई का पे आउट यूरो एटी परसेंट से ड्रॉप होकर सिक्सटी हो जाता है तो autobot simply euro E S T पे ऑटो ट्रेडिंग को करना डिसकंटिन्यू कर देगा एंड उसकी जगह कोई दूसरा पेयर देखेगा जो कि अच्छी अपॉर्चुनिटी दे रहा हो एंड उसका पे आउट भी यहाँ पर एटी परसेंट से ज़्यादा अवेलेबल हो। तो इससे आपकी रिस्क कंट्रोल रहती है एंड जब आपका मिनिमम पे आउट ज़्यादा होता है तो आपके टारगेट अचीव करने में भी कम टाइम लगता है, बिकॉज आप कम ट्रेड्स के अंदर ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट कर पाते हो because of minimum pay out. And साथ में जो मार्केट के अंदर अननेसेसरी वॉलेटिलिटी होती है उसको भी आप स्किप कर देते हो, बिकॉज जनरली जब मार्केट में किसी पेयर का यहाँ पर पे आउट ड्रॉप होता है एटी से अचानक थर्टी हो जाता है तो वो यहाँ पर सिग्निफाई करता है कि मार्केट के अंदर उस समय बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी है। साथ में autobot के अंदर इनबिल्ट न्यूज़ फिल्टर भी आपको देखने को मिल जाता है। तो न्यूज़ के पाँच मिनट पहले और पाँच मिनट बाद ऑटो ट्रेडिंग ऑटोमेटिकली स्टॉप हो जाती है। तो जैसे कि जो मेन न्यूज़ होती है N F P, C P I, इन न्यूज़ के दौरान आपको खुद से मैनुअल ऑटो ट्रेडिंग को मैनुअली स्टॉप करने की ज़रूरत नहीं होती। autobot के अंदर हमने न्यूज़ फिल्टर दे रखा है जिससे कि वो डेली न्यूज़ इवेंट अपने आप से यहाँ पर सिंक कर लेता है एंड उनके हिसाब से पाँच मिनट पहले और पाँच मिनट बाद तक ऑटो ट्रेडिंग अपने आप से ही पॉज कर देता है, जिससे कि जो मार्केट का जो वोलेटाइल टाइम होता है वो ऑटोमेटिकली आपका स्किप हो जाता है। और जब मार्केट एकदम स्टेबल होती है, जब वहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं, तभी वो ट्रेड लेता है। autobot अननेसेसरी ट्रेड्स नहीं लेता। और सिर्फ अच्छे ट्रेड्स की भी अगर हम बात करें तो जैसा मैंने आपको पहले बताया, आपको पर आवर आराम से थर्टी टू फोर्टी ट्रेड्स देखने को मिल जाते हैं with eighty to ninety five percent accuracy. And हमारा autobot डेली हज़ारों लोग यूज़ करते हैं अलग अलग ब्रोकर्स के ऊपर एंड हमको ढेर सारे रिव्यूज़ देखने को मिलते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो अगर आप autobot के अंदर इंटरेस्टेड हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर आपको autobot के डेली रिजल्ट्स, फीडबैक्स एंड सारे अपडेट्स देखने को मिल जाते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगी। लिंक आपको description box and comment box दोनों जगह पे दे रहा हूँ, तो सिंपली आप उस लिंक को क्लिक करके हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। सो फार हमारा बैलेंस जो कि सिक्स थाउजेंड डॉलर्स था वो अब इंक्रीज़ होकर हो चुका है sixty two hundred and thirty three dollars. ये हमारा करंट बैलेंस है, प्लस वन फिफ्टी डॉलर्स की यहाँ पर एक्टिव ट्रेड चल रही है। सो देखते हैं इन दोनों ट्रेड्स का क्या रिजल्ट निकल कर आता है। दोनों नहीं, इन तीनों ट्रेड्स का क्या रिजल्ट निकल कर आता है। Euro U S T, euro J P Y and odd U S T, इन तीनों पेयर्स पे हमको ट्रेड देखने को मिल रही है। एंड आप नोटिस करोगे तो ये सारे पे आउट, सारे पेयर्स का जो पे आउट है वो एटी परसेंट से ज़्यादा है। सो एक अमेजिंग फीचर था ये मिनिमम पे आउट का, जो कि आप यूज़ कर सकते हो कभी भी। साथ में ऑटो ट्रेडिंग यहाँ पर ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबल रहती है, तो आप लाइव मार्केट के अंदर तो ऑटो ट्रेडिंग कर ही सकते हो, साथ में आप ओ टी सी के अंदर भी ऑटो ट्रेडिंग कर सकते हो। तो अगर आप लेट नाइट ट्रेडिंग करना प्रेफर करते हो या फिर आपको टाइम ही जब आप ऑफिस से आते हो, अपनी जॉब से आते हो, तब मिलता है। जब मार्केट ओटीसी हो चुकी होती है तो एक ये बहुत अच्छा फीचर है कि आप ओटीसी के अंदर भी ऑटो ट्रेडिंग को कर सकते हो, जिससे कि टाइम का कभी भी आपको इशू नहीं रहेगा। आप वीकेंड्स पे भी, सैटरडे संडे को भी जब सिर्फ ओटीसी रहती है तब भी आप ऑटो ट्रेडिंग का बेनिफिट उठा सकते हो। और एक मेन फैसिलिटी जो आपको autobot के साथ देखने को मिलती है वो है कॉपी ट्रेडिंग की। सो कॉपी ट्रेडिंग फैसिलिटी का यूज़ करके आप मेरे पर्सनल ट्रेड्स एंड हमारे जो एक्सपर्ट ट्रेडर्स की टीम है उनकी ट्रेड्स को भी कॉपी कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जब भी हम कोई भी ट्रेड इनिशिएट करते हैं हमारी स्ट्रैटेजी के बेसिस पर, तो वो ट्रेड भी आपका ऑटोमेटिकली यहाँ पर कॉपी हो जाता है। एंड हम डेली ट्वेंटी प्लस ट्रेड्स लेते हैं हमारे कॉपी ट्रेडिंग सेशन के अंदर, जो कि हम आ, कोशिश करते हैं कि जो हम सिर्फ श्योर शॉट ट्रेड्स पे ही फोकस करें। तो आपको daily twenty plus trades copy trading के अंदर भी देखने को मिल जाती हैं। तो आप autobot के साथ में ऑटो ट्रेडिंग का तो बेनिफिट उठा ही सकते हो, साथ में आप कॉपी ट्रेडिंग सेशंस को ज्वाइन करके अपनी इनकम को और भी इंक्रीज़ कर सकते हो और डाइवर्सिफाई भी कर सकते हो। सो, अब हमारा बैलेंस है sixty four hundred and ninety eight dollars. Start करा था हमने सिक्स थाउजेंड के साथ और हमारा टारगेट था सेवन हंड्रेड डॉलर्स का, यानी कि तीन सौ डॉलर का जब autobot यहाँ पर और प्रॉफिट कर लेगा नियर अबाउट तीन सौ का, तो ऑटो ट्रेडिंग यहाँ पर अपने आप से बंद हो जाएगी बिकॉज हमारा टारगेट अचीव हो जाएगा। बट उसको रीच करने में भी आई थिंक यहाँ पर कुछ ट्रेड्स और लगेंगी, आराम से छः सात ट्रेड्स प्रॉफिटेबल हमें और चाहिए आ, हमारे टारगेट को अचीव करने के लिए। सो लेट्स सी कितने टाइम के अंदर हम अपने टारगेट को यहाँ पर अचीव कर पाते हैं। अभी एक ट्रेड autobot ने इनिशिएट करी है यूरो जीपी के ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन के लिए। लेट्स सी इस पर्टिकुलर ट्रेड का क्या रिजल्ट रहता है। पंद्रह सेकंड रहते हैं इस ट्रेड को ओवर होने में। एंड अभी हमें एक डोजी कैंडल देखने को मिल रही है एंड फाइनली कैंडल यहाँ पर ग्रीन में क्लोज हुई है, जिससे कि हमारी यूरो जीपी की ट्रेड के अंदर हमने यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया है। और एक और ट्रेड autobot ने ली है सेम पेयर के ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन की। लेट्स सी उस ट्रेड का भी यहाँ पर क्या रिजल्ट रहता है। एंड यहाँ पर सारी ट्रेड्स जो हैं ऑटोमेटिकली हो रही हैं, स्ट्रैटेजीज़ के बेसिस पर हो रही हैं। सो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी फिक्र नहीं करनी होती स्ट्रैटेजी को ढूँढने की एंड स्ट्रैटेजी के जब अपॉर्चुनिटी बनेगी तो खुद से ट्रेड प्लेस करने की। जब भी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी होगी autobot यहाँ पर ऑटोमेटिकली ट्रेड को प्लेस कर देगा। एंड आप एक्सपायरी टाइम भी कस्टमाइज़ कर सकते हो। अभी आप देख पा रहे हो कि जितनी भी ट्रेड्स इस सेशन के अंदर आपको देखने को मिली हैं वो सारी वन मिनट की हैं, बिकॉज मैंने autobot सेटिंग्स के अंदर वन मिनट एक्सपायरी टाइम को सेट करा है। तो आप अपने एक्सपायरी टाइम को अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हो। जितना छोटा आपका एक्सपायरी टाइम होगा उतनी ज़्यादा यहाँ पर आपको ट्रेड्स देखने को मिलेगी एंड जितना बड़ा आपका एक्सपायरी टाइम होगा उतनी कम आपको ट्रेड्स देखने को मिलेंगी।
तो अगर आप one minute time frame use करते हो तो आपको thirty to forty trades per hour देखने को मिलती हैं। एंड अगर आप five minute time frame use करते हो तो आपको twenty to thirty trades per hour देखने को मिलती हैं। तो ऐसे करके आप अपने टाइम फ्रेम को जितना कम करोगे उतनी ज़्यादा यहाँ पर ट्रेड्स इंक्रीज हो जाएंगी, because shorter time frame में यहाँ पर ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं। और अभी autobot ने जो तीन ट्रेड्स ली थी उन तीनों के अंदर हमने यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया है, जिससे कि हमारा बैलेंस यहाँ पर इंक्रीज होकर हो चुका है sixty six hundred and fourteen U S D. तो हम अपने टारगेट से अब लगभग सिर्फ हंड्रेड डॉलर्स की ही दूरी पर हैं, जो कि काफ़ी आसानी से अब रीच हो जाना चाहिए आने वाले कुछ मिनट्स के अंदर ही। सो let's see कि फाइनल रिजल्ट, फाइनल टारगेट हमारा कितनी देर में अचीव होता है। और अभी मैं आपको कुछ हमारे autobot मेंबर्स के फीडबैक्स भी दिखाना चाहूँगा। आपकी स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो कि हमारे autobot मेंबर्स के कुछ फीडबैक्स एंड रिव्यूज़। तो जैसा मैंने आपको बताया था, हमारे autobot को हज़ारों लोग डेली यूज़ करते हैं अलग-अलग ब्रोकर्स पे, एंड उन सब के रिव्यूज़ अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होगे। ऑटो ट्रेडिंग का यूज़ करके लोग सिर्फ अपना टाइम ही नहीं बचा रहे, बल्कि बहुत ज़्यादा अमेजिंग प्रॉफिट्स भी डेली बेसिस पर बुक कर रहे हैं without any stress of manual trading, and अपने प्रॉफिट्स के अंदर वो कंसिस्टेंसी भी देख पा रहे हैं, वो भी प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट का यूज़ करके। सो, ये थे कुछ रिव्यूज़ हमारे autobot मेंबर्स के। और अभी autobot ने यहाँ पर दो ट्रेड्स इनिशिएट करी हैं, एक करी है यूरो यूएसडी पे एंड दूसरी करी है यूरो जीपी पे। अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड हमको यहाँ पर देखने को मिल रही है एंड एक काफ़ी अच्छी स्ट्रॉन्ग बॉडी वाली ग्रीन कैंडल हमको देखने को मिल रही है। सो मोस्ट प्रोबेबली इस ट्रेड के अंदर भी हम यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेंगे। कुछ सेकंड्स रहते हैं ट्रेड को ओवर होने में। एंड यस, हमने यूरो यूएसडी के ट्रेड के अंदर तो प्रॉफिट बुक कर ही लिया है, साथ में हमने यूरो जीपी की ट्रेड के अंदर भी प्रॉफिट बुक कर लिया है। अब एक ट्रेड autobot ने ली है यूरो जेपीवाई के पेयर के ऊपर एंड अगर हमारी ये वाली ट्रेड विन हो जाती है तो हम अपने टारगेट को सक्सेसफुली अचीव कर लेंगे, because आ, हम ऑलरेडी यहाँ पर sixty six hundred and ninety U S D के बैलेंस पर बैठे हैं। और यहाँ पर अगर हमारी एक और ट्रेड विन हो जाती है जो कि अभी करंट ट्रेड चल रही है, तो हम अपने टारगेट को यहाँ पर अचीव कर लेंगे एंड उसके बाद से ऑटोमेटिकली यहाँ पर ट्रेडिंग जो है स्टॉप हो जाएगी। सो डाउनवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड थी एंड यहाँ पर हमें एक रेड कैंडल देखने को मिला, जिससे कि हमारी ये ट्रेड विन हो जाती है एंड हम इस पर्टिकुलर सेशन के अंदर सेवन हंड्रेड यू एस डी का प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। सो, काफ़ी अमेजिंग रहा है ये ट्रेडिंग सेशन। कुछ ही मिनट्स के अंदर हमने अपने autobot की मदद से सात सौ डॉलर का प्रॉफिट बुक कर लिया है एंड आप भी अपने अकाउंट को इसी तरह से ग्रो कर सकते हो। ऑब्वियसली डेली टेन टू फिफ्टीन परसेंट का आप टारगेट रखकर काफ़ी अच्छे गेन्स हासिल कर सकते हो। साथ में अपने स्टॉप लॉस पे भी आपका पूरा कंट्रोल रहता है।
तो सारी डिटेल्स हासिल करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना, लिंक मैं आपको दूंगा डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स के अंदर। वीडियो अच्छा लगा आपको, autobot की एक्यूरेसी अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।